नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार hindi tech masala YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि Instagram Account delete कैसे किया जाता है, Instagram Account delete कैसे करते हैं परमानेंटली 2024 में। क्या आप भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो सिर्फ एक मिनट के अंदर अंदर डिलीट कर सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर आपको मैं न्यू अपडेट के साथ बताऊंगा कि Instagram Account delete कैसे किया जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों मैं आपको सही तरीका बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर कि Instagram Account delete कैसे किया जाता है। तो दोस्तों Instagram Account delete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना है। अब जैसे आपका इंस्टाग्राम ऐप ओपन हो जाएगा, यहाँ पे नीचे आपकी प्रोफाइल देखने को मिलेगी, तो आपको इस प्रोफाइल पे क्लिक करना है। और जैसे आप इस प्रोफाइल पे क्लिक करोगे, अब सबसे पहले आपको जिस भी इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट करना है यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। मैं पहले से लॉगिन कर रखा हूँ। अब यहाँ पे लॉगिन हो जाने के बाद कोने में आपको थ्री लाइन देखने को मिलेगा, तो आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स एंड एक्टिविटी का पेज ओपन हो जाएगा और सबसे ऊपर ही आपको अकाउंट सेंटर के नाम से एक मतलब सेटिंग देखने को मिलेगा, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा अकाउंट सेंटर का, और यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पर्सनल डिटेल्स का, तो आपको पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स का एक नया पेज ओपन होगा और सबसे नीचे आपको लिखा हुआ दिखाई देगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, तो यहाँ पे दोस्तों दूसरा ऑप्शन देखने को मिलेगा डीएक्टिवेशन और डिलीशन, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका इंस्टाग्राम अकाउंट आ जाएगा। अब दोस्तों मैं इस वाले इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट करना चाहता हूँ परमानेंटली के लिए, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। और क्लिक करने के बाद दोस्तों डीएक्टिवेटिंग और डिलीटिंग your Instagram account आ जाएगा। और यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला ऑप्शन यहाँ पे डीएक्टिवेट अकाउंट और दूसरा ऑप्शन डिलीट अकाउंट। तो हमें डिलीट करना है तो हम दूसरे वाला ऑप्शन पे टिक करेंगे। टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डिलीटिंग your Instagram account और इंस्टाग्राम बोल रहा है कि आप यहाँ पे अपना Instagram Account delete करने जा रहे हैं, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक रीजन चूज करना है। तो मैं यहाँ से दोस्तों create a second account choose कर लेता हूँ, मैं दूसरा अकाउंट बनाना चाहता हूँ। तो फिर आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका इंस्टाग्राम अकाउंट आ जाएगा जो आप डिलीट करने जा रहे हो।
और फिर आपको दोबारा कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे यहाँ पे दोस्तों for your security please re enter your password to continue, यहाँ पे बोल रहा है कि आप अपना Instagram Account delete करने से पहले यहाँ पे आप अपना पासवर्ड डालिए। अब पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे दोबारा आपको कंफर्म आएगा कंटिन्यू का, उस पर क्लिक करके और अपने Instagram Account को हमेशा हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों एक बात ध्यान दीजिएगा, अगर आप अपने Instagram Account को वापस लाना चाहते हो तो 30 दिन के अंदर अंदर ही फिर इंस्टाग्राम आईडी और पासवर्ड डाल के और लॉगिन करके अपने इंस्टाग्राम को वापस ला सकते हो। अगर आप हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हो तो 30 दिन तक इंस्टाग्राम आईडी और पासवर्ड लॉगिन मत कीजिएगा। 30 दिन के बाद आपका जो Instagram Account है वो हमेशा हमेशा के लिए आपके अकाउंट से मतलब ख़त्म हो जाएगा, मतलब डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने पूरा प्रोसेस बता दिया कि कैसे आपको क्या करना है, तब जाके आपका Instagram Account delete होगा। अब हम यहाँ से बैक आ जाते हैं। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और hindi tech masala YouTube channel पर नए हो तो चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर देना। जब तक के लिए नई वीडियो में फिर से मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।